चलिए आज बनाते हैं झटपट, आसान और swadisht साबूदाने की खिचड़ी, जिसे आप कम टाइम, कम मेहनत में बना सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा swadisht लगते हैं, सभी को पसंद आएंगे, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए साबूदाने की खिचड़ी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक कटोरी साबूदाना लेना है, आप कोई भी कप या कटोरी से साबूदाने को ले सकते हैं। ये मीडियम साइज़ वाला साबूदाना है। इसे हमें दो से तीन पानी धो लेना है, जिससे साबूदाने का जो स्टार्च है वो निकल जाएंगे। अभी हमें इसमें डाल देना है उसी कटोरी से एक कटोरी से थोड़ा कम पानी, यानी तीन चौथाई कटोरी पानी डालना है। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा। अभी हमें इसे ढक कर तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देना है। इतने देर में साबूदाने अच्छे से भीग जाते हैं। साबूदाने फूल चुके हैं। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है पैन को। इसमें डाल देना है दो चम्मच घी। आप तेल भी ले सकते हैं अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो। इसमें आधी छोटी चम्मच हमें जीरा डालना है। एक इंच बारीक कटी कटा हुआ अदरक डालना है। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देना है। इन सबको हमें हल्का सौटे कर लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है उबले हुए आलू को छोटे-छोटे पीसेस में कट करके इसे हमें चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेना है। ये आलू एक बड़ा साइज़ का था। थोड़े-थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है। आलू को भूनते हुए लगभग एक मिनट हो चुके हैं। आलू भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है भिगोए हुए साबूदाने को। हर एक दाना एकदम खिला खिला है, ये अच्छे से भीगा हुआ है। अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा भुना हुआ मूंगफली। मूंगफली को भून कर इसका पाउडर बनाकर डालना है, जिससे खिचड़ी का स्वाद भी बढ़ जाता है और खिचड़ी बहुत ज़्यादा चिपचिपे नहीं होते हैं। आधी छोटी चम्मच हमें डाल देना है कूटा हुआ काली मिर्च। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक डालिएगा, नहीं तो आप ऐसे खाने के लिए बना रहे हैं तो कोई भी नमक डाल सकते हैं। अभी हमें इसे चला लेना है। इसे हमें चलाते हुए हल्का भून लेना है, लगभग डेढ़ से दो मिनट के लिए। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है दो कटी हुई हरी मिर्च। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे होंगे तो इस टाइम हरी मिर्च नहीं डालिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा। अभी वापस हमें इसे चला लेना है। इसे भूनते हुए लगभग दो मिनट हो चुके हैं। अभी हमें इसे ढक देना है। ढककर भूनने से ये काफ़ी जल्दी पक जाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं साबूदाने एकदम ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, ये अच्छे से पक चुके हैं।
अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। लास्ट में धनिया पत्ता ज़रूर डालिएगा, इससे स्वाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है खिचड़ी का। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। तो एक बार इस तरीके से साबूदाने की खिचड़ी ज़रूर बनाएं, सभी को पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा।